MIDI या मिडी का अर्थ है musical instrument digital interface. MIDI system के विकास ने संगीत टेक्नोलॉजी में आए क्रांति में उत्प्रेरक का काम किया है। मिडी ने कंप्यूटर इंस्ट्रूमेंट तथा सॉफ्टवेयर को तकनीकी रूप से कम अनुभवी संगीतकार तथा शौकीनों के हाथों में दे दिया है, जिससे कंप्यूटर संगीतकारों को समय की बचत तथा नया टूल उपलब्ध हो गया है। MIDI musical instrument digital interface का संक्षिप्त रूप एक टेक्निकल स्टैंडर्ड है, जो एक प्रोटोकॉल, डिजिटल इंटरफेस तथा कनेक्टर्स का विवरण देता है और कई प्रकार के इलेक्ट्रॉनिक संगीत यंत्रों, कंप्यूटर्स तथा अन्य संबंधित डिवाइसेस को एक दूसरे से कनेक्ट करने और संचार करने में मदद करता है। मिडी इवेंट संदेश जो विभिन्न मापदंडों जैसे कि volume, vibrato, audio panning, cues तथा क्लॉक सिग्नल के नोटेशन, पिच तथा वेग या वेलोसिटी, कंट्रोल सिग्नल्स को संचारित करता है तथा विभिन्न डिवाइसेस के बीच टेंपो का तालमेल बैठाते हैं। मिडी यंत्र नियंत्रण, इंस्ट्रूमेंट कंट्रोल। मिडी का आविष्कार संगीत यंत्रों को आपस में संचार करने तथा एक यंत्र के द्वारा दूसरे को नियंत्रित करने के लिए किया गया था। जब एक तान या नोट को मिडी यंत्र पर प्ले किया जाता है तो यह एक डिजिटल सिग्नल को उत्पन्न करता है, जिसका उपयोग किसी अन्य यंत्र पर नोट को सक्रिय करने में किया जा सकता है। रिमोट कंट्रोल की क्षमता ने बड़े यंत्रों को छोटे साउंड मॉड्यूल से प्रतिस्थापित कर दिया है तथा संगीतकार को यंत्रों के मिश्रण के द्वारा मधुर संगीत बनाने या फिर मिश्रित वाद्य यंत्र जैसे कि अकॉस्टिक, पियानो तथा स्ट्रिंग बनाने की अनुमति भी देता है। मिडी अन्य यंत्र मापदंडों को रिमोट से कंट्रोल करने में भी मदद करता है। स्ट्रक्चर्ड डाटा जैसे मिडी से यह लाभ है कि इसे आप आसानी से एडिट कर सकते हैं। मान लें कि आपके पास संगीत का एक टुकड़ा है जो हॉन्की टोंक पियानो पर बजाया जा रहा है, पर आपका ग्राहक इसके बदले में सोप्रानो सैक्सोफोन की ध्वनि चाहता है। यदि आपके पास इस संगीत का डिजिटल ऑडियो उपलब्ध है तो आपको इसे फिर से रिकॉर्ड कर पुनः डिजिटाइज करना होगा। जब यह मिडी डाटा के रूप में होगा तो इसे किसी खास यंत्र में प्लेबैक करने के लिए एक मान होगा जो उस यंत्र को डेजिग्नेट करेगी। यंत्र को बदलने के लिए आप सिर्फ मान को परिवर्तित करें।
जिन यंत्र को आप सिंथेसाइज कर सकते हैं, वे मिडी के एक नंबरिंग सिस्टम जिसका रेंज शून्य से 127 होता है, उनसे पहचाने जाते हैं। मिडी फ़ाइल वास्तविक संगीत की रिकॉर्डिंग नहीं है। वास्तव में यह एक निर्देशों का एक स्प्रेडशीट समूह है जो किसी रिकॉर्डेड ऑडियो की तुलना में हज़ार गुना कम डिस्क स्पेस लेता है। इसी कारण मिडी फ़ाइल का उपयोग संगीत को शेयर करने के लिए एक आकर्षक तरीका बन गया है। इसकी मुख्य कमी है यूज़र के ऑडियो कार्ड की गुणवत्ता में बड़ी विभिन्नता तथा वास्तविक ऑडियो जो सैंपल या सिंथेसाइज साउंड के रूप में कार्ड में निहित है, जिसे मिडी डाटा सांकेतिक रूप से ही निरूपित करता है। यहाँ तक कि एक साउंड कार्ड जिसमें उच्च गुणवत्ता के साउंड सैंपल हों, वह भी विभिन्न इंस्ट्रूमेंट पर इनकंसिस्टेंट गुणवत्ता दे सकता है। मिडी में स्वयं का कोई साउंड नहीं होता और इसके प्लेबैक की गुणवत्ता मुख्यतः ध्वनि उत्पन्न करने वाले यंत्र की गुणवत्ता या फिर डिवाइस पर सैंपल की रिकॉर्डिंग पर निर्भर करता है।